दोस्तों, पवनदीप और Arunita Kanjilal की जोड़ी को एक साथ देखना उनके फैंस काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। मैं आपको बता दूं कि Pawandeep Rajan और Arunita Kanjilal की पहली मुलाकात Indian Idial Show में हुआ था। Pawandeep finally Indian idol 12 का खिताब भी अपने नाम कर चुके हैं। Pawandeep Rajan पहले जो है अपने पहाड़ी गानों को गाया करते थे, लेकिन जब उनको मौका मिला तो उन्होंने Indian Idial में अपनी परफॉर्मेंस दिखाया और अपनी परफॉर्मेंस के बदौलत जो है उन्होंने Indian idol 12 का खिताब भी अपने नाम कर लिया था। जिसके बाद से जो है पवनदीप के सिंगिंग की दीवानगी जो है पूरी दुनिया भर में हो गई है। खास करके जो है पवनदीप और अरुणिता को एक साथ देखना, यानी एक उनके फैंस जो है उनको एक कपल की तरह देखना पसंद करते हैं। Pawandeep Rajan में बहुत कम ही लोगों को पता होगा ये बात कि Pawandeep Rajan एक सिंगर के साथ साथ एक म्यूजिक आर्टिस्ट भी हैं। इन्होंने कई सारे बॉलीवुड फिल्मों में जो है अपना गा म्यूजिक भी दिया है। पवनदीप और अरुणिता जो है एक साथ देखना जो है इनके फैंस इनकी लव स्टोरी को, इनके नोक झोंक को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। स्टेज पे जब भी रहते हैं तो पवनदीप और अरुणिता जो है झगड़ते रहते हैं। उसके बाद में अगर हम बात करें तो जो है इनकी मुलाकात Indian Idial Show में हुआ था। इनके फैंस का मानना है कि पवनदीप और अरुणिता एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा प्यार करते हैं, लेकिन इस मुद्दे पे जब भी इन दोनों से यह सवाल पूछा जाता है तो वो साफ मना कर देते हैं। वो कहते हैं कि हम लोग एक अच्छे दोस्त हैं और साथ में काम करते हैं। हम लोगों को एक स्क्रिप्ट दी जाती है और जैसी स्क्रिप्ट रहती है वैसी परफॉर्मेंस हम लोगों को करना पड़ता है। पवनदीप ने कहा कि जो है ये सब थोड़ा इंटरेस्टिंग एपिसोड बनाने के लिए किया जाता है, क्योंकि पब्लिक को ये सब चीज़ें पसंद आती है। तो जब ये सब चीज़ें डालते हैं तो शो जो है थोड़ा इंटरेस्टिंग हो जाता है। बाकी रियल में जो है हम दोनों एक अच्छे दोस्त हैं और साथ में काम करते हैं। फिर जो है पवनदीप ने कपिल शर्मा शो में जब पवनदीप और अरुणिता पहुंचे थे तो कपिल ने कहा था अरुणिता से कि अरुणिता अब तो तुमको भी शादी के लिए रिश्ते आते होंगे। तो अरुणिता ने कहा कि हाँ रिश्ते तो आते हैं। तो कपिल शर्मा ने पूछा कि फिर शादी कब करोगी? तो अरुणिता ने कहा कि अभी कुछ पता नहीं है। तो कपिल शर्मा ने कहा कि कब, आधे घंटे बाद? तो फिर सभी लोग हंसने लगते हैं और पवनदीप भी मुस्कुराने लगते हैं। तो अभी पवनदीप और अरुणिता की शादी नहीं हुई है, दोनों ही सिंगल हैं और दोनों को एक कपल की तरह उनके फैंस देखते हैं। तो उनका मानना है कि पवनदीप और अरुणिता दोनों एक साथ शादी कर लें और अपने जो है नए जीवन की शुरुआत करें। तो आपको क्या लगता है कि पवनदीप और अरुणिता को शादी कर लेना चाहिए कि या ऐसे ही जो है रिलेशन में रहना चाहिए, या जो है पवनदीप और अरुणिता के बीच कुछ भी नहीं है, वो दोस्त हैं? अगर आप जो भी मानते हैं इस मैटर में कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you so much.